नमस्कार, Gayatri jyotish kendra में आप सभी लोगों का स्वागत है। हमेशा ही मैं आप लोगों के लिए बेहतर से बेहतर उपाय लाने का प्रयास करता हूं कि जिनका आप लोग लाभ उठा सकें और अपनी समस्याओं को दूर कर सकें। उपाय सरल है, सरल से सरल भी है, कठिन है और कठिन से कठिन भी है। ऐसे भी उपाय हैं जिन्हें Mahaupay कहा जाता है कि जिन्हें यदि आप एक बार कर लें तो आपकी समस्याएं तो दूर, जब आप इस धरती लोक से विदा लेते हैं तो पुण्य प्राप्ति के साथ विदा लेते हैं। शास्त्र में कहा गया है कि स्वर्ग लोक में आपका स्वागत किया जाता है। ऐसे महा उपाय हैं जैसे कि भगवत गीता का आयोजन करवाना, देवी भागवत का आयोजन करवाना, ये ऐसे बड़े महा उपाय माने गए हैं जिनके जो कि नौ दिन ग्यारह दिन के चलते हैं और इनका आयोजन करवाना ही अपने आप में बहुत बड़ी चुनौती होती है। पैसा बहुत बड़ी बात नहीं है यहाँ पर को, पैसा तो हर कोई यहाँ पर को निवेश कर सकता है, किंतु इनका आयोजन यदि सफलपूर्वक हो गया तो समझ लीजिए कि आपने अपने साथ साथ अपने पूर्वजों के पितरों को भी का भी तारण कर लिया और आने वाली कई पीढ़ियों का भी आप तारण कर जाएंगे। तारण का अर्थ ये नहीं है कि उनको तो उनके वो अपने कर्म के अनुसार अपना जीवन यापन करेंगे, लेकिन सद्बुद्धि के साथ, क्योंकि आपके घर में इतना बड़ा आयोजन हुआ है। ये इतने बड़े Mahaupay शास्त्र में माने गए हैं। किंतु आज हम लोग आप लोगों के लिए ऐसे उपाय लेके आते हैं कि ये उपाय हर किसी के बस की बात नहीं होती है कि आप छोटे-छोटे जो उपाय होते हैं, सरल उपाय होते हैं, उन्हें कर कर भी आप लाभ ले सकते हैं। बहुत से लोग कहते हैं कि हमने एक बार किया लाभ नहीं हुआ। देखिए, मेरी यहाँ पर कोई एक बात मैं पहले भी कहता हूँ और आज भी कहूँगा, यदि हमारे स्टार बहुत अच्छे हों तो हमें उपाय करने की ज़रूरत ही नहीं है। थोड़ा सा समय कमज़ोर आ गया तो एक बार भी यदि हम उपाय कर लें तो हमें उसका तुरंत फल मिलेगा। यदि हमारे स्टार ही वीक हैं और उसमें भी हम एक बार करें तो वहाँ पर तो जूं भी नहीं लगेगी। यानी कि कहावत है कि एक बार करके कुछ होएगा ही नहीं। आप लगातार करते रहिए, निष्ठा के साथ, विश्वास के साथ करते रहिए, आप अवश्य ही सफल होगे, क्योंकि आपका विश्वास आपको सफल बनाएगा। उपाय तो अपनी जगह पे है। तो ऐसा ही एक उपाय आज भी मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ, जो पहले के बुजुर्ग लोग बताया करते और शास्त्र में भी इसे हर समस्या को दूर करने हेतु, मनोकामना को पूर्ण हे-, करने हेतु, अपना किसी भी कार्य को सफल बनाने हेतु एक चमत्कारिक उपाय बताया गया है। शास्त्र धर्मशास्त्रों का एक सार है कि यह जो कलयुग है वह भगवान श्री कृष्ण के नाम और गीता के सार के अनुसार चलायमान है। जिस दिन यह दो चीज़ें यहाँ पे समाप्त हो जाएंगी, इस कलयुग का भी अस्तित्व समाप्त हो जाएगा। उनकी हर चीज़ बेशकीमती है, भले ही उनकी जन्मभूमि है या यमुना नदी है या जिन चीज़ों का वह इस्तेमाल करते थे, धारण करते थे, वह चीज़ भी अपने आप में बड़ी चमत्कारिक है, भले ही वह मोर पंख हो या उनकी बांसुरी हो। तो आज हम संक्षिप्त में आपको शास्त्र के अनुसार श्री कृष्ण भगवान की जो बांसुरी है वह कितनी चमत्कारिक है और उसका किस तरह से उप-, उपा-, उपयोग कर, उसका उपाय कर आप अपनी किसी भी समस्या को हमेशा के लिए दूर कर सकते हैं, क्योंकि उनके नाम में ही शक्ति है और जिस बांसुरी को वो बजाया करते थे उसके उपाय में कितनी शक्ति होगी, यह चीज़ आप स्वयं समझ सकते हैं।
बताया गया है कि किसी भी उद्देश्य से फल की प्राप्ति यदि आपको करनी है तो आप भगवान श्री कृष्ण की सबसे प्रिय वस्तु बांसुरी अपने घर पे ले आइए। कभी भी आप ला सकते हैं। श्री कृष्ण जन्माष्टमी यदि आपको के आसपास आप लाएं तो बहुत शुभ है, वहाँ पर को वर्णन है इसका। तो उसको जब आप घर पे लाते हैं तो उसको श्याम श्वेत वर्ण, यानी कि जो गहरा आसमानी होता है जिसमें ब्लैक कलर और ब्लू कलर का जो श्याम वर्ण सभी लोग समझते हैं, उस वर्ण में थोड़ा सा उसको भिगो लीजिए, उसको स्नान करा दीजिए। और बांसुरी के पीछे से एक भोजपत्र में बताया गया है कि आप जिस उद्देश्य के लिए उसको लाए हैं उस उद्देश्य को लिखकर बांसुरी के पीछे से उसके भीतर डाल दीजिए, या किसी धागे में, किसी भी धागे में उसको तीन बार लपेटकर उस पर टांग दीजिए। जो आपकी मनोकामना भी हो सकती है, कुछ भी है, उद्देश्य फल प्राप्ति हेतु। अब उस बांसुरी को जिस दिन से भी आप मंदिर में रखेंगे, यह प्रक्रिया करने के पश्चात मंदिर में ऐसे स्थान पे रखना है जो कि पवित्र हो, जहाँ पर आप अपनी कीमती चीज़ें रखते हैं, भगवान को आप जहाँ पर विराजते हैं वहाँ पर को आप उस बांसुरी को रख देंगे। जिस दिन आप उस पर रखेंगे तो थोड़ा सा उस पर आप अपनी मनोकामना को उस मुंह पे रखकर उस पर बोल देंगे, ताकि उसके अंदर से कुछ आवाज़ भी निकल जाए। जैसे हम फूंक मारते समय उसमें बोल सकते हैं अपनी मनोकामना। उसके बाद उसको हमने उसी स्थान पे रख देना है, श्याम श्वेत वर्ण से थोड़ा सा स्नान कराने के पश्चात पहले होगा वो। अब आप डेली भी यह प्रक्रिया कर सकते हैं, किंतु आपको डेली उन्हें स्नान कराना पड़ेगा, नहीं तो आप पंद्रह दिन में, बीस दिन में, एक महीने में, पैंतालीस दिन के भीतर भीतर आप एक बार अवश्य ही इस प्रक्रिया को करें। उसको रख उस दिन भी करें, डेली भी कर सकते हैं, या आप अपने समय सीमा के अनुसार कर सकते हैं। तो बताया गया है कि जब जब आप उसमें बता, क्योंकि वो सबसे प्रिय वस्तु है भगवान श्री कृष्ण की, जब भी आप उसको बजाएंगे तो कहीं ना कहीं उस मनोकामना जो आपने भोजपत्र के अंदर उस पर लिखकर डाली हुई है तो उस पर वह ध्वनि जाएगी और वह मनोकामना कहीं ना कहीं भगवान श्री कृष्ण के चरणों पे पहुंचेगी और कहीं ना कहीं भगवान का ध्यान उस पे जाएगा, तो अवश्य ही वह मनोकामना आपकी पूर्ण होगी, इसमें कोई संदेह नहीं। बात यहाँ पर कोई एक चीज़ आएगी कि भोजपत्र बहुत से लोगों को मिल जाता है और बहुत से लोगों को नहीं मिल पाता, तो इसका भी एक सॉल्यूशन है जो शास्त्र में बताया गया है, मैं नहीं बता रहा हूँ। यदि आपको भोजपत्र नहीं मिल पाता है तो शास्त्र में कहा गया है कि अष्टगंध को थोड़ा सा पानी में भिगोकर किसी सादे कागज़ को उसमें भिगो लीजिए, रंग दीजिए, वह आपके लिए भोजपत्र के समान कार्य करेगा। तो आप ऐसा भी कर सकते हैं यदि भोजपत्र उपलब्ध न हो। समझ गए होंगे, संक्षिप्त में मैंने बहुत आसानी के साथ आपको समझाने का प्रयास किया। बांसुरी लेनी है और उसको श्याम श्वेत वर्ण से एक बार भिगो लेना है, जैसे हम स्नान करते हैं, और उसमें अपने मनोकामना वाला कागज़ डाल देना है। और बांसुरी को प्रतिदिन भी बजा सकते हैं और दस पंद्रह दिन, हफ्ते भर, जैसे आप मंगल से मंगल कर सकते हैं, जिस दिन से रखा है उससे ठीक सात दिन में, वह सबसे बढ़िया प्रक्रिया आपके लिए रहेगी।
और अवश्य ही आपकी मनोकामना पूर्ण होगी। सुबह साँझ दिन में जब भी आपका समय हो, भगवान श्री कृष्ण का ध्यान आप उस बीच करते रहिए। तो यह एक अत्यंत सरल उपाय था, शास्त्र सम्मत उपाय था। यदि आपको यह उपाय पसंद आता है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, आगे बढ़ाकर share कर सकते हैं। या तो हम हमेशा ही आप लोगों से कहते हैं, और किंतु नए लोग आए हैं उनसे भी कहते हैं कि यदि आपको जानकारी हमारी पसंद आती है तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और ऐसी जानकारी के वीडियो लगातार देखने के लिए नोटिफिकेशन बेल बेल आइकन अवश्य ही दबाइए। आगे को हम ज्योतिष के ग्रहों से संबंधित बहुत अच्छी जानकारी आप लोगों के लिए बहुत जल्द प्रसारित करने वाले हैं। थोड़ा समय अभाव की वजह से हम आप लोगों के लिए नहीं ला पा रहे हैं, तो निसंदेह आप हमारे चैनल पे बने रहिए, आपको हमेशा ही अच्छे से अच्छी जानकारी समय-समय पर प्राप्त होती रहेगी। तो मिलेंगे ऐसी किसी जानकारी के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। जय श्री राम, जय श्री कृष्णा, ओम नमः शिवाय।